सामलेकम दोस्तों आज हमें एक जनरल सा टापिक लेकर हैं जो है राउंडिंग आप डेटा राउंड आप मींस तो डिक्रीजार तो डिद्यूस यानि कम करना देफिनिशन है इसकी तूर डिक्रीजा नंबर और कॉंटिटी तो एन डिजायर सिगनिफिकन नंबर यानि किसी भी मेजर्मेंट को या कॉंटिटी को हम डिक्रीज कर सकते हैं हम अपने मताबिक फार एक्जमपल 49.263 26347 इसमें 7 सिगनिफिकन नंबर से तो हम इसको 3 सिगनिफिकन नंबर तक राउंड अफ़ करना चाहते है तो 7 is greater than 5 इसको राउंड करेंगे यह 5 हो जाएगा 5 के आगे और नंबर 5 को राउंड करेंगे और इसमें एक गरेंगी यह एक्टर होजगा उन साफ टेंथ पैय। उसे ऐसे ईल्जमप कर देंगे 6 is greater than 5, इसे round करेंगे और ये 3 हो जाएगा, और ये measurement हो जाएगी 49.3 रूल से rounding of data के तो पहला rule है, if digit to be dropped is less than 5, then drop it without changing the next digit यान इसका मतलब है, इस digit को हम drop करना चाहते हैं, वो less than 5 हो, 5 से कम हो, तो उसे ऐसे ही drop कर रहे हैं for example, 52.8243, 3 is less than 5, इसे एसे drop कर रहें, 4 is less than 5, इसे भी एसे drop कर रहें, 2 is less than 5, इसे भी एसे drop कर रहें, तो ये measurement हो जाए, 52.8 दूसरा है, if digit to be dropped is greater than 5, then add 1 to next digit, add 1 to next digit, आने इस, for example, 52.8 5, 6, 7, 8, 8 is greater than 5, इसे drop करेंगे और 7 में एक 8 करेंगे, ये 8 हो जाएगा, 8 is greater than 5, इसे drop करेंगे, ये 6, 7 हो जाएगा, 7 is greater than 5, इसे भी डॉप करेंगे, ये 5 में एक 8 करेंगे, और ये 6 हो जाएगा, 52.6 तीसरा है, if digit to be dropped is exactly 5, then there are two conditions, यानि जिस digit को हम drop करना चाहें, वो 5 हो, तो उसकी दो conditions है, पहले if digit next to 5 is even, then drop it without changing the next digit, यानि इसका मतलब है, 5 के पिछे वाला digit जो हो, वो even हो, तो उसे हम ऐसे ही drop कर रेंगे, for example, 52.58, तो 5 के पीछे वाला जो अदाद है, वो even है, तो हम 5 को ऐसे ही drop कर देंगे, तो यह होगा 52.8, दूसरा, if digit next to 5 is odd, then drop it by adding 1 to next digit, यानि इसका मतलब है, 5 के पीछे वाला जो अदाद हो, वो odd हो, तो हम 5 को drop करके, पीछे वाले अदाद में एक 8 करेंगे, तो for example, 52.58, 35, 5 को drop करेंगे, और 3 में एक 8 करेंगे, यह हो जाएगा, 72.84, सिग्निफिकांट नबर की डेफिनिशन है, दा रिलाइबल डिजेट्स एन फिगर और मेजरमेंट रिप्रेजेंट अ मेजर्टी, and which we are certain is called significant number, इसका मतला भी, मेजरमेंट में reliable डिजेट्स, भरोसे दार डिजेट्स जो होना, उससे हम significant number कहते हैं, दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पस्सान आईए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें,